बिहार जमीन सर्वेक्षण में जो रिश्वत की डिमांड कर रहे हैं वो जेल भी जा रहे हैं। आपको बता दें कि दिलीप जायसवाल जो भूमि सुधार मंत्री हैं बिहार के, वो एक बैठक करते हैं पटना में बिहार के सभी अंचलाधिकारी के साथ, और उनकी बातों से यह स्पष्ट होता है कि बिहार सरकार और भूमि सुधार मंत्री इन अधिकारियों के सामने बेबस दिख रहे हैं। इन्हें नैतिकता की पाठ पढ़ाई जा रही है कि आप ऊंचे पद पे बैठे हैं, आपका एक गलत फैसला किसी को परेशान कर सकता है, किसी के साथ अन्याय कर सकता है, इसीलिए आपका फैसला बिल्कुल एक बेहतर सिद्धांत के साथ होना चाहिए। आप चाहे जितने भी ऊंची कुर्सी पे चले जाएं, कितने भी बड़ा पद पे चले जाएं, लेकिन अगर आपके अंदर कोई सिद्धांत नहीं है तो उस पद का कोई महत्व नहीं है। आगे ये कहता बोलते हैं कि जो लोग आपके पास आएँ अपने काम को लेकर, उनका काम आप ईमानदारी से करें और बिना परेशानी के करें, क्योंकि बिहार सरकार आपको पेमेंट देती है और काम करने की पेमेंट देती है, लेकिन अगर कोई रिश्वत लेते हुए, घूसखोरी करते हुए पकड़ा जाएगा तो वो जेल का हवा तो खाएगा ही, नौकरी से बर्खास्त भी किया जाएगा। और ऐसे ही दो मामला आया है, एक सिवान जिला से और एक रोहतास जिला से। सिवान जिला से महाराजगंज के भूमि उप समाहर्ता डीसी एला राम रंजन सिंह को पटना निगरानी टीम ने रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद एक और हैं नागेश्वर नाथ सिंह, जो कि रोहतास जिला के दिनारा चकबंदी कार्यालय में प्रभारी प्रधान लिपिक हैं, उनको भी खतियान की सत्यापित प्रति उपलब्ध कराने के एवज में रैयत से रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार करके सस्पेंड करके जेल भेज दिया गया। यानी बिहार सरकार का ये अंचल अधिकारियों के साथ बैठक करने का मतलब ये है कि आपके अंदर पूरे अंचल का जितना भी ज़मीन है उसकी जिम्मेवारी आपके ऊपर है, और जो भी गड़बड़ होती है ज़मीन का वो वहीं से होता है। और ये बहुत सारे ऐसे मामले सामने आए हैं जिसमें जो गड़बड़ है उसको सही करने के लिए पैसे का डिमांड किया जा रहा है। लेकिन दिलीप जायसवाल को नैतिकता के पाठ पढ़ाते हुए देखा गया। वो सख्ती नहीं बरत रहे थे और कह रहे थे कि आपके पास कोई भी रैयत आए, अगर उनका काम होने वाला है तो उनका काम करें और अगर नहीं होने वाला है, सबसे पहले उनके साथ बर्ताव अच्छा करें और अगर नहीं होने वाला है तो विनम्रता से मना कर दें और क्या कमी है यह भी उनको बताएं। तो आपको बता दें कि बिहार में ज़मीन सर्वेक्षण में सबसे ज़्यादा जो गड़बड़ी है वो है किसान के जो परेशानी का कारण है वो है ऑनलाइन जो चढ़ा हुआ है ज़मीन का रिकॉर्ड, उसमें गड़बड़ी, उसे सही करने के लिए रिश्वत चाहिए और जिसका नहीं चढ़ा हुआ है उसे चढ़ाने के लिए रिश्वत चाहिए, यानी हर हाल में पैसा चाहिए। लोगों का मानना है कि पैसा नहीं देने पे जानबूझकर गलत कर दिया जाता है और परेशान किया जाता है। पैसा ना देने वाले के साथ जानबूझकर उसे रिजेक्ट कर दिया जाता है, चाहे परिमार्जन की बात हो या फिर दस्तावेज में गड़बड़ी बोलकर रिजेक्ट कर दिया जाता है। और ये तो हो गई पुरानी, लेकिन नई बात ये है कि जो लोग रैयत किसान ज़मीन मालिक अपना दस्तावेज लेकर पहुंच रहे हैं उसमें भी कमी निकाली जा रही है, जबकि सेम जिस तरह से एक किसान अपना डॉक्यूमेंट्स दिया, सेम दूसरा किसान भी उसी तरह से देता है और अगर वो पैसा देता है साथ में तो उसका एक्सेप्ट कर लिया जाता है, लेकिन जो पैसा नहीं देता है उसका रिजेक्ट कर दिया जाता है, कुछ कमी बताकर वापस कर दिया जा रहा है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में ये कमी, यानी परेशान करने का ये एक तरीका है। तो दिलीप जायसवाल अगर समीक्षा बैठक कर रहे हैं तो उनको इन सब पहलुओं पे चर्चा करनी चाहिए और सख्त आदेश देनी चाहिए। ये नैतिकता के पाठ पढ़ाने से कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि ये सब इतने थित्थर हैं, इतने निडर हैं कि इनको भय नहीं है, कोई डर नहीं है। इनको पता है कि यही मौका है कमाई करने का। और जिस तरह से बिहार में चल रहा है, ऐसा लगता है कि ज़मीन सर्वे के बाद अगर अंचल अधिकारी और सीओ के बैंक अकाउंट के साथ साथ उनके घर में छापेमारी की जाए तो जब से ज़मीन सर्वे का काम स्टार्ट हुआ है और जब ख़त्म होगा, इसके बीच में उनके पास अकूत संपत्ति बरामद हो सकता है। अब एक व्यक्ति का comment है कि परिमार्जन के लिए हमसे पाँच हज़ार रुपया मांगा गया।
मांगा तो पहले से ही जा रहा था, लेकिन नहीं दे रहे थे तो मामला लटकाया हुआ था। पैसा जैसे ही दिए काम हो गया, यानी जानबूझकर लटकाना और भटकाना ये चल रहा है। तो ऐसा लगता है ना कि बिहार में ये जो रिश्वतखोरी का मामला है, मुश्किल है रुकना, क्योंकि कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया है, लेकिन सरकार के जो आदेश है उसमें सख्ती नहीं है, सख्त आदेश नहीं है, एक जो खौफ होना चाहिए वो नहीं दिख रहा है। कुछ लोग तो यह भी कह रहे हैं कि जिस तरह से शिक्षा विभाग में ये के के पाठक थे, उसी तरह से उन्हीं को राजस्व और भूमि सुधार विभाग में भेजना चाहिए, ताकि इस विभाग के अधिकारियों का जो मनोबल बढ़ा हुआ है, जो काम करने में निकम्मापन दिखाते हैं, इनको सही करेंगे के के पाठक, ऐसा पब्लिक का डिमांड है। तो कुल मिलाकर आप ये समझ सकते हैं कि जो भी आपके साथ परेशानी है, सरकार उसके लिए तमाम कोशिश कर रही है, समीक्षा बैठक, आदेश सब कुछ कर रही है, लेकिन इसके बावजूद ज़मीन पे जो रिजल्ट है वो दिख नहीं रहा है। रिजल्ट क्या दिख रहा है कि बिना पैसे दिए कोई काम नहीं होगा तो नहीं होगा। शायद किसी का हो जाए, लेकिन ज़्यादातर लोगों का काम बिना पैसे दिए लटकाया और भटकाया जा रहा है। तो ज़मीन सर्वे का काम कैसे कंप्लीट होगा समय सीमा के अंदर, जो कि बिहार सरकार का, हालांकि इसमें अभी रैयत को कोई समय सीमा बताया नहीं गया है, लेकिन बिहार सरकार का ऐसा मानना है कि दो जो ये चुनाव आएगा 2025 विधानसभा, उससे पहले बिहार में ज़मीन सर्वेक्षण का काम कंप्लीट हो जाए। लेकिन एक बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि जो अपडेट है ज़मीन का इंटरनेट पे, उसमें कई कमियां हैं, कई गलतियां हैं, जब तक उसे सुधारा नहीं जाएगा, इसके बाद अगर जल्दीबाजी में सर्वेक्षण का काम होगा और वही अधिकारी करेंगे जो पहले से बैठे हैं, जिनके पास काम करने का तरीका ऐसा है कि आधा से ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स का अपडेट गलत चढ़ा हुआ है, लोग परेशान हैं। और अगर जल्दीबाजी में गलत चढ़ाया जाएगा तो जो सर्वे रिपोर्ट आएगा, जो लोगों को ज़मीन का यूनिक नंबर और पेपर दिया जाएगा, क्या वो सही रहेगा? ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है। और जनता का ये आवाज़ है कि बिहार सरकार, खासकर भूमि राजस्व सुधार मंत्री दिलीप जायसवाल सबसे पहले रजिस्टर टू को अपडेट करके और उसे सही करवाएं, जो उसमें कमी है उसको सही करवाएं। इसके बाद जो अपलोड हुआ है इंटरनेट पे, उसे उसमें जो कमियां हैं, जो गलतियां हैं, उसको सही करवाया जाए। इसके अलावे लोगों का कहना ये है कि जो अधिकारी रिश्वत और पैसे के लिए सही डॉक्यूमेंट्स को भी लटकाते हैं, किसान को परेशान करते हैं, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। अगर ये सब कामों पे बिहार सरकार ध्यान दे तो ज़मीन सर्वे का काम हो सकता है कंप्लीट, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा दो से चार महीने के अंदर लोग अपना डॉक्यूमेंट्स इकट्ठा कर लेंगे, चाहे कितना भी नंबर लगा हो। एक ज़िला में जो रिकॉर्ड रूम में जो नंबर लगा है इस समय, वही लोग जाएंगे जिनका डॉक्यूमेंट्स खो गया है, फट गया है, या फिर दादा परदादा के नाम पे है, उनके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है, ऐसे लोग जाएंगे। लेकिन जिसका खुद का ख़रीदा हुआ है, केवाला है, उन्हें जाने की क्या ज़रूरत है। तो दो से चार महीना के अंदर हम समझते हैं कि ये सब काम ठंडा हो जाएगा, लोगों के पास डॉक्यूमेंट्स आ जाएगा। इसके बाद इत्मीनान से लोग अपना अपना डॉक्यूमेंट्स सबमिट कराएं, इस बात का ध्यान रखते हुए कि कहीं कोई गड़बड़ी ना हो। और बेहतर ये होगा कि आप खुद से ऑनलाइन करवाएं साइबर कैफ़े से, एक एक चीज़ों का ध्यान रखते हुए। आगे आपकी मर्जी। और बिहार सरकार का पूरा प्रयास है कि आपको कम से कम परेशानी हो, चाहे वो किसी भी तरह का परेशानी हो, कम से कम हो।